HOW RSI work, यानी RSI काम कैसे करता है ये आपको समझना है। दो चीज आपको समझना होगा, ओवरबॉट जोन और आपका ओवरसोल्ड जोन। अगर आपका RSI बिलो 30% है that means तो ये आपका ओवरसोल्ड जोन में है, और अगर आपका RSI एबव 70% है that means तो ये आपका ओवरबॉट जोन में है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसके बेसिस पे हमें ट्रेड सेटअप कैसे तैयार करना है। अगर आपका RSI ओवरसोल्ड जोन यानी 30% के नीचे है तो आपको लो ज्वाइन करना, पहला लो यहाँ पे, दूसरा लो यहाँ पे, दोनों लो को ज्वाइन किए और लाइन ड्रॉ किए, लाइन का डायरेक्शन अपसाइड की तरफ है, that means तो यहाँ पे बायर्स अपना स्ट्रेंथ गेन करें और यहाँ पे हमें बाइंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करना, बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलता है डेफिनेटली आपको बाई साइड वाला ट्रेड लेना है। वहीं अगर आपका मार्केट ओवरसोल्ड जोन में जाता है तो यहाँ पे आप हाई ज्वाइन कीजिए, एक हाई यहाँ पे, दूसरा हाई यहाँ पे, लाइन ड्रॉ कीजिए, इस तरीके से DIVERGENCE नीचे साइड की तरफ है, that means तो यहाँ पे जो बायर्स हैं वो क्या हो रहे हैं, वो यहाँ पे कमजोर हो रहे हैं और सेलर्स यहाँ पे स्ट्रांग हो रहे हैं। तो आपको यहाँ पे सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करना मिलता है तो आप डेफिनेटली यहाँ पे सेल साइड वाला ट्रेड ले सकते हैं।